नमस्कार, Lakhisarai live देख रहे हैं, मैं हूं संजीव कुमार। 15 अगस्त के ठीक पहले लखीसराय में नक्सलियों की बड़ी साजिश को पुलिस ने विफल कर दिया है। इस पूरे मसले पर बात करने के लिए हमारे साथ लखीसराय एसपी पंकज कुमार है। सर, पुलिस को टारगेट करते हुए नक्सलियों ने लैंड माइंस लगाया था। सर, स्वतंत्रता दिवस के ठीक पहले ये पुलिस ने बड़े मंसूबे को, नक्सलियों के बड़े मंसूबे को विफल किया है।
पहले से ही सूचना आ रही थी कि नक्सली भ्रमणशील हैं उस एरिया में, उनकी उपस्थिति की सूचना मुख्यालय स्तर से भी आ रही थी, स्पेशल ब्रांच से भी आ रहा था, स्थानीय लोगों से भी इनपुट आ रहा था। इसी सूचना के आलोक में लखीसराय पुलिस के द्वारा एएसपी ऑपरेशन के नेतृत्व में एसएसबी बन्नू बगीचा, एसटीएफ अभियान दल, एसटीएफ कजरा और बन्नी बगीचा के थानाध्यक्ष के नेतृत्व में टीम को भेजा गया था तेरह तारीख को सर्च अभियान के लिए। इसी दौरान बरमसिया गांव से ठीक पहले एक वायर निकला हुआ देखा गया, जिसको निकट से देखने पर यह पता चला कि ये एक आईईडी है। और उसके बाद जब ये आईईडी कंफर्म हो गया तो उसके बाद जो हमारा एसएसबी का बम स्क्वाड डिस्पोजल था उसको सूचना दी गई। वो हमारी टीम आई, टीम ने विधिवत तरीके से एसओपी के अनुसार उस आईईडी को डिस्पोज किया, जो लगभग आठ से दस किलो के बीच का था। नक्सलियों की इससे साफ लग रहा है कि नक्सलियों का मंसूबा एक बड़ी क्षति कारित करने का था, पुलिस बल का या पैरामिलिट्री फोर्स का, जो इस क्षेत्र में अपना वर्चस्व बनाए हुए थे। हम लोगों का ऑपरेशन लगभग एक साल से उस क्षेत्र में होते रहा था और कई एक लगभग दो दर्जन से ज़्यादा नक्सली पकड़े गए हैं और महत्वपूर्ण हथियार भी बरामद हुए हैं। ये पहली घटना है जिसमें आईईडी बरामद हुआ है और इससे साफ लग रहा है कि नक्सली जो दिन प्रतिदिन उस क्षेत्र में कमज़ोर होते जा रहे थे, पुनः वो अपनी उपस्थिति को दर्ज करने के लिए एक बड़ी घटना को अंजाम देने की फिराक में थे।
सर, जिस जगह पर लैंड माइंस बरामद हुआ सर, उस जगह पर पुलिस की टीम लगातार वहां पर जाती थी सर, पुलिस को टारगेट करते हुए लगाया गया था सर।
निश्चित तौर पे वही रास्ता ही था बरमसिया गांव जाने का और उधर ही से आना जाना होता था। और ये जब सूचना मिली, जब ये हमारा सर्च अभियान के लिए टीम गई तो उसने जब देखा तो निश्चित तौर पे वही रास्ता था जिससे पुलिस और हमारे एसएसबी के जवान, एसटीएफ के जवान आते जाते थे।
अब आगे सर नक्सलियों के खिलाफ क्या कुछ कार्रवाई की जाएगी?
अभी इस घटना के बाद निश्चित तौर पे सबसे पहले उस एरिया को डीमाइनिंग किया जाएगा। डीमाइनिंग के बाद जब पूरी तरह से वो एरिया लैंड माइन से फ्री हो जाएगा तब हम आगे का ऑपरेशन करेंगे। ये हम लोगों के लिए एक तरह से सीख है और आगे के लिए चैलेंज भी है।
चलिए, तो ये लखीसराय एसपी थे जो बता रहे थे कि नक्सलियों के बड़े मंसूबे को यहाँ पर विफल कर दिया गया है और आगे नक्सलियों के खिलाफ जो सर्च अभियान है वो और तेज कर दिया जाएगा।
हो गया कांड।
कांड हो गया रे भाई, कांड हो गया। <laughs> क्या?